पितिस अचार जी धंतेरस के दिन दिया जलाने का विधान है उस दिन एम के नाम से भी दिया जलाया जाता है लेकिन इसके अलावे और कितना दिया जलाना चाहिए यानि कुल मिलाकर धंतेरस के दिन कितना दिया जलाना चाहिए और कितनी वार कौन सा मंत्र जाप करने से घर मे सुक्सम्रिद्धी की विर्दी हो और मतालच्मी प्रसंद हो जयवाबा विद्धिनाज धन तेरस के दिन कुवेर और लक्ष्मी की पुजा होती है उस दिन भी धन तेरस के दिन धन की बढ़ोतरी के लिए व्यापार में या आप जहां औसधी का संस्थान हो वहाँ धन तेरस में कुवेर की विसेश पूजा की जाती है तो कुवेर की पूजा की जाती है उस दिन जम दिया भी जलाया जाता है तो आप उस दिन तेरह यानि तेरस जो है तेरस का मतलब तेरहवी तो तेरहवी में तेरह दिया जलाएं आप तेरह दिया जला करके और कुवेर का पूजन करें हो सके तो दिपक को रात भर जलने दें साम परदोस काल में जलाएं रात भर दिपक जलें और दिपक जलने के साथ ही कुवेर मंत्र का जाब तेरह दिया जला लें और तेरह दिया जलाने के बाद वेर के बीजमन्त का आप बैठ करके जाप करेंगे तो आपका निस्चित रूप से आपके घर में आपके दुकान में आपके उद्यों का स्थान जो है या जहां आप बिजनस करते हैं वैसी जगह पर बैठ करके एकांत जगह पर जदी आप ऐसा करते हैं तो आपका ब्यापार निश्चित रूप से बढ़ जाएगा, चल जाएगा, तो 13 दिया जलाएं, लेकिन ध्यान रहे, सभी दिया में लोंग डालें, लोंग डाल करके जिदिया आप जलाते हैं, तो निश्चित रूप से आपका प्यापार आगे बढ़ेगा, क्योंकि लोंग जो है, वह नकारात्म उर्जा को समाप्त करके सकारात्मक उर्जा का संचार करता है इसलिए दीपक में लोंग डालें और तेरह दिया जला करके आप खुबेर का पुज़ाएं